प्रहार टाइम्स की नूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना ना बोलें मैं हूँ फिरोज हास्मी, आप देखरें प्रहार टाइम्स महराष्ट के जलगाओं जिले के एक कॉरंटाइन सेंटर में 33 वर्षी करोना संदिक्द की आत्महत्या का मामला सामने आया है मिर्टक जलगाओं के पच्वरा इलाके का रहने वाला था और उसे दो दिन पहले ही कॉरंटाइन सेंटर में दाखिल किया गया था फिलहाल इस बेक्त की कॉरोना की रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है बीती रात मिर्टक विनोद ने कॉरंटाइन सेंटर में फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली फिलहाल इस मामले की जाच पचोरा पुलिस कर रही है और आज सुबा इस घटना की जानकारी कॉरंटाइन सेंटर में रहने वाले दूसरे मरीजों ने सेंटर के जिम्यदार प्रसासन को दी और फिर वहां से अस्थानी पुलिस को इस घटना की जानकारी दी गई किस वजह से विनोट जिसकी उम्र 33 वर्सी है फासी लगाई उसका पता अभी तक नहीं चल पाया है और पुलिस सेंटर के कुछ मरीजों को भी संग्दिक्र मामले में जाच करेगी उनसे पूंश ताच करेगी और विनोट को 29 तारीक को जलगाउं जिले के कॉरंटीन सेंटर में भरती कराए गया था और 20 तारीक को उसका स्वाब लिया गया था लेकिन अभी तक रिपोर्ट का इंतेजार है रिपोर्ट आई नहीं है इस घटना के बाद से सेंटर में हरकम मचा हुआ है और मरीज भी इस सेंटर में रहने को अपतायार नहीं है पूरे महराष्ट में कॉरंटाइन सेंटर में होने वाली परिसानियों से वहां भरती होने वाले मरीज परिसान है कई बार उन्होंने इस बात को सोशल मीडिया पर सेयर भी किया है बावजूर इसके अभी तक कोई भी कारवाई ऐसे कॉरंटाइन सेंटर पर होती हुई नज की है ऐसे में कुरंटाइन सेंटर के ऊपर भी सवाल उठते हैं आखिर वहां ऐसी कौन सी खाम्या है जिसके कारण जो मरीज है वो उस कुरंटाइन सेंटर में रहने को तयार नहीं है वो अपनी जान दे रहे हैं और इसी के साथ समाज राजनीती से जुड़ी हुई खबरों को देखने के लिए देखते रहे प्रहाय टाइम की